दोस्तों सिवानी कुमारी, दसल मैं इस पर वीडियो बनाना नहीं चाहता था, मगर क्या करें, बनाना तो पड़ेगा, क्योंकि जब भी कोई ब्यक्ती समाज के लोगों को इस्तिमाल करता है, उन्हें गुमरा करता है, उनके साथ विश्वास घात करता है, तो ऐसी लोगों के चेहरों से नकली नकाब उतार कर, उनका घिनवना चेहरा दिखाना हमारा करता है, और आज हम साथ सिवानी कुमारी का ऐसा ही कुछ नकाब उतार कर, उसका असली चेहरा दिखाने वाले हैं, दोस्तों जब तक सिवानी कुमारी बिग्बोस में नहीं गई थी, तब तक वो ब खो हमारे समास की है, सातमे गरीब भी है, बे सहरा भी है, इसलिए इसका खुब सपोर्ट किया जाए, और खुब बहुत-خुछ होते थे लोग कि, हमारे समास की एक लड़की है, जो काफ भी मतलब अश्चा फभनय वीडियो बनाती है, इसको खुब सपोर्ट करो, खुब वोट करने के लिए सबसे पहले बहुजन समाज के लोग खड़े हो जाते थे पैसे लगाते से सब्सक्रिप्शन खरीदते थे अपना पैसा लगा कर और उसको खुब सारा जो है कि वोट करते थे और फिर नोमिनेट से बच जाती थी बिग बोस में इसका जगह बच जाता था तो अपने तरब से इसो बाहर नहीं आने दिया बट अंदर के लोगों के वज़े से बाहर आईए लेकिन अब इसका एक चूतिया टाइप का इसका कह सकते है यार जो दोगला टाइप का जो चेहरा है न वो अब सामने आया है और साइद इसके इस घिनोने चेहरे से बहुज बहुजन समाज की लड़की है जो बिग बोस में गई है कंबेट करवादी है जो बिग बोस में गई है जो काफी लोगों का दिल जीत रही है बिग बोस को हिला कर रख दी है काफी खुसी होती थी और बाहर सभी लोग इसका प्रचार भी करते थे जितने भी बहुजन समाज सबस्क्राइब लोग से जुड़े जितने भी मीडिया की लोग थे यह सोसल मीडिया एक्टीविस्ट थे वो सारे जो है कि इसको खूब सारा सपोर्ट करते थे और हमने भी बहुत सारी वीडियो बने इसके सपोर्ट में लेकिन जब ये विग बोच से बाहर आई दोस्तों तब इसने वो सारी चीजे भूल गई जो बिग बोच जाने से पहले करती थी दोस्तों मैं देख रहा था जब मुंबई से जब कानपूर एरपोर्ट से उतर कर अपने घर के तरफ जा रही थी तब इसके काफिले में कुछ लोग बाइक पर बाबा साहब अंबेटकर की तस्वीर लेकर इसके पीछे पीछे चल रहे थे वो पेचारे साइद सोच रहते कि सिवानी कुमारी जो है कि इसको हाथ में लेगी और जब लेगी तो काफिला चलेगा तो काफि खुबसूरत लगेगा और साइद हमें भी थोड़ा गर्व महसूस होगा लेकिन मजाल है कि यह सिवानी कुमारी बाबा सहब के उस तस्वीर को एक बार भी हाथ लगाया हो एक भार भी नहीं लिया घर जाने के बाद भी इसने बाबा सहब के नाम पर कोई ऐसा कारिकरम नहीं रखा और ना ही उनके तस्वीरों पर जाकर किसी प्रकार का माले अरपड किया इसने बाबा साब के सम्मान में कोई काम अभी तक नहीं किया लेकिन अब जो है या राधा बनकर कृष्ण के साथ नाच रही है खिर हमें इससे भी आपतिना है नाचे खूम नाचे राधा बन जाए या फिर कोई और बन जाए और जिसके मरजी साथ करें उसके साथ नाचे हमें इससे कोई तकलिफ ना है मगर जिस लोगों की वज़े से जिन लोगों की भावनाओं की वज़े से लोगों के सहयोग की वज़े से वो यहां तक पहुंची और इतना बड़ा नाम कमाया कम से कम उनकी भावनाओं के साथ तो इस तरह का चूतिया गिरी करके खेल तो नहीं खेलना चाहिए था न लोग समझते थे कि यार सिवानी कुमारी तो बहुज़न समाज की वेटी है और ब बचना हुआ और बिंग बोस निकलते हैं इसके दिमाग मनवादी सामंत वादी विचार धारा बर गई और राधाबन कर नाच रही है मतलब अब लोग क्या मैसेज दे रही है खुद तो बन गई सोचल मीडिया के थ्रू बन गई समाज के लोगों के सहयोग की वज़े से यह मना चाहिए कि अधी बहुजन समाज किसी को बना सकता है न तो उसे गिरा भी सकता है तो मैं इस बहन से यह अभी अभी भी अपील करूंगा क्योंकि टाइम अभी बहुत इसके पास कि अभी भी अपनी गलती को मान कर और बाबा साहब के नाम पर कोई बड़ा कारेकरम करें जिसमें मुख्य अथीति के तोर पे रहें बाबा साहब को खुद अपने हाथों से सम्मान करें जाए भीम का नारा लगा है तो मैं जरूर कहूंगा कि यह काम करें ताकि बहुजन समाज के लोग इसे और भी आगे बढ़ा है इसको और भी जादा सपोर्ट करें वरना यह ज झाला